नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। चलिए जानते हैं बिहार की अब तक की बड़ी खबरों को। CSBC Bihar Driver Constable परीक्षा के लिए Admit card हुई जारी। Bihar Police में दरोगा और Sergeant के अलावा सहायक जेल अधीक्षक के पद पर बहाली के लिए मुख्य लिखित परीक्षा के Admit card जारी कर दिए गए हैं। जिन उम्मीदवारों ने आवेदन किया था वो CSBC की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर Admit card डाउनलोड कर सकते हैं। आपको बता दें, Bihar Police में ड्राइवर कांस्टेबल के पद पर बहाली के लिए मुख्य लिखित परीक्षा चौदह अक्टूबर को आयोजित होने वाली है। सत्रह सौ बाईस पदों के लिए होने वाली लिखित परीक्षा को Covid-19 के चलते दो दफा टाल दिया गया था। संयुक्त परीक्षा का परिणाम जनवरी में जारी किया गया था। सत्रह सौ बाईस पदों पर भर्ती के लिए आवेदन नवंबर दो हज़ार उन्नीस में शुरू हो गए थे। वहीं दिसंबर तक आवेदन ले लिए गए थे। आपको बता दें, इस परीक्षा में पास होने वाले अभ्यर्थियों को पीटी और पीएसटी के लिए बुलाया जाएगा। बिहारी बर्थडे स्पेशल में आज हम बात करेंगे Ramdhari Singh Dinkar की। राष्ट्रकवि Ramdhari Singh Dinkar का जन्म आज ही के दिन बिहार के बेगूसराय जिले के सिमरिया गांव में हुआ था। तीन साल की उम्र में सिर से पिता का साया उठ जाने के कारण उनका बचपन अभाव में बीता था, लेकिन घर पर रोज होने वाले रामचरितमानस के पाठ में दिनकर के अंदर कविता और उनकी समझ के बीज बो दिए थे। राष्ट्रकवि Ramdhari Singh Dinkar ने हिंदी साहित्य में न सिर्फ वीर रस के काव्य को एक नई ऊंचाई दी थी, बल्कि अपनी रचनाओं के माध्यम से राष्ट्रीय चेतना का भी सृजन किया था। आजादी के समय से लेकर उसके बाद तक अपने लेखन से जनता को उसके अधिकारों के प्रति जागरूक करने का काम Ramdhari Singh Dinkar ने किया था। उसी Ramdhari Singh Dinkar की आज एक सौ दसवीं जयंती है। आपको बता दें, Ramdhari Singh Dinkar की पहली रचना प्राण भंग मानी जाती है, जिसे उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठाईस में लिखा था। इसके बाद दिनकर ने रेणुका, हुंकार, कुरुक्षेत्र, बापू, रश्मि रथी का वर्णन भी किया था। उनकी कविता में देशभक्ति की भावना इस कदर भरी हुई थी कि अंग्रेजों ने इन किताबों पर प्रतिबंध भी लगा दिया था। बिहार ने बेरोजगारों के लिए बनाया अपना रोजगार पोर्टल। बिहार में बेरोजगारी की समस्या काफी ज्यादा देखने को मिल रही है। हालांकि आगामी विधानसभा चुनाव में बेरोजगारी चुनावी मुद्दा भी माना जा रहा है। हालांकि इस परेशानी को देखते हुए बेरोजगारों को रोजगार के अवसर मुहैया करवाने के लिए बिहार का अब अपना रोजगार पोर्टल बनाया गया है। श्रम संसाधन विभाग द्वारा इस राज्य स्तरीय नियोजन पोर्टल तैयार किया गया है। इस पोर्टल पर राज्य के साथ साथ देश और विदेश में उपलब्ध रोजगार के अवसरों का भी समय पर ब्यौरा उपलब्ध करवाया जाएगा। विभाग इस पोर्टल में बड़ी कंपनियों को भी जोड़ने की योजना पर काम कर रही है। राज्य के अभी तक केंद्रीय पोर्टल की मदद से बेरोजगारों के निबंधन का काम किया जा रहा था। राज्य के सभी योजनाओं के माध्यम से नेशनल करियर सर्विस प्रोजेक्ट के तहत साल दो हज़ार सोलह में करियर पोर्टल पर ऑनलाइन निबंधन का काम किया जा रहा है। Gupteshwar Pandey के वीआरएस लेने के बाद नए डीजीपी को किया गया नियुक्त। बीते दिन बिहार के पूर्व डीजीपी Gupteshwar Pandey अचानक से स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति ले ली है, जिसके बाद उनके राजनीति में जाने की खबर भी जोर शोर से सुनने में आ रही थी। हालांकि गुप्तेश्वर डीजीपी पांडे ने इन खबरों का खंडन किया है। जब उनसे पूछा गया कि वो आगामी बिहार विधानसभा चुनाव में मैदान में उतरने वाले हैं, तो उन्होंने कहा कि इस तरह की चर्चा पूरी तरीके से गलत है और ये पूरी तरीके से भ्रामक है। वहीं डीजीपी Gupteshwar Pandey के बाद रिक्त हुए पद पर साल उन्नीस सौ अट्ठासी बैच के सीनियर अधिकारी और आईपीएस Sanjeev Kumar Singhal को अतिरिक्त प्रभार सौंप दिया गया। आपको बता दें, वर्तमान समय में वो होमगार्ड के निदेशक के रूप में कार्यरत है। उनको उन्नीस बैच के आईपीएस रहे Gupteshwar Pandey के स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति के बाद डीजीपी का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। बिहार में 27 सितंबर तक भारी बारिश के बन रहे आसार। बिहार में आपदा प्रबंधन विभाग ने भारी बारिश के मद्देनजर अधिसूचना जारी कर दी है। जिला अधिकारियों को भी सतर्क रहने की नसीहत दी गई है। मौसम विभाग की तरफ से जारी किया गया जानकारी के अनुसार 23 से 27 सितंबर के बीच राज्य के मध्यम से लेकर भारी बारिश होने की संभावना जताई गई है। खासकर 24 सितंबर के बाद उत्तर बिहार के कई जिलों में भारी बारिश के साथ ही आकाशीय बिजली गिरने की संभावना भी देखी जा रही है। आपदा प्रबंधन विभाग ने पहले ही जिलों को इससे निपटने के लिए आवश्यक तैयारी करने का निर्देश दे दिया है। मंगलवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में प्रधान सचिव ने तैयारियों की भी समीक्षा की है। इसके साथ ही इस अवधि में बाहर नहीं निकलने की प्रशासनिक अपील करने की बात भी कही गई है। शिक्षकों के ट्रांसफर को लेकर कमेटी का हुआ गठन। बिहार में लाखों नियोजित शिक्षकों का हिसाब से अंतर जिला और अंतर नियोजन इकाई में ट्रांसफर का इंतजार कर रहे हैं। वहीं हाल ही में सरकार ने सेवा शर्त की घोषणा कर दी है, जिसमें ये दोनों सुविधाएं मुहैया करवाई जाएंगी। शिक्षकों और पुस्तकालयाध्यक्षों का इंतजार एक बार फिर बढ़ गया है। शिक्षा विभाग में अब एक कमेटी का गठन किया गया जो यह बताने वाली है कि कैसे इन शिक्षकों का तबादला किया जाएगा। मिली जानकारी के अनुसार शिक्षा विभाग में माध्यमिक शिक्षा निदेशक गिरिवर दयाल सिंह की अध्यक्षता में एक छह सदस्यीय कमेटी का गठन किया गया है। कमेटी ट्रांसफर को लेकर दिशा निर्देश जारी करने वाली है। इस दिशा में देश में शामिल होगा। इसके साथ ही किस आधार पर शिक्षकों का, महिला शिक्षकों और दिव्यांगों को ट्रांसफर किया जाएगा, इसके अंतर्गत ही बताया जाएगा और किसे प्राथमिकता मिलेगी और इसका पूरा क्राइटेरिया क्या होगा, इस बात की जानकारी भी दी जाएगी। Bihar Police में एसआई और सिपाही समेत विभिन्न पदों पर होने वाली है लिखित परीक्षा अब अक्टूबर में। कोविड 19 के चलते रुकी प्रतियोगिता परीक्षाएं अब धीरे धीरे शुरू होने वाली है। Bihar Police ने विभिन्न पदों पर बहाली को लेकर अक्टूबर महीने से लिखित परीक्षा का आयोजन करवाया है। 4 से 16 अक्टूबर के बीच अलग अलग पदों के लिए चार लिखित परीक्षाओं का आयोजन होगा। Bihar Police में दरोगा और सर्जेंट के अलावा सहायक जेल अधीक्षक के पद पर बहाली के मुख्य लिखित परीक्षा ग्यारह अक्टूबर को आयोजित होने की उम्मीद जताई गई है। आपको बता दें, दो हजार चार सौ छियालीस पदों के लिए होने वाली इस लिखित परीक्षा को कोविड नाइन्टीन के चलते दो दफा टाल दिया गया। तेईस सितंबर को इसके लिए प्रवेश परीक्षा पत्र पुलिस अवर सेवा आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध करवा दिया गया है। संयुक्त प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम जनवरी में जारी किया गया था। राजकुमारी देवी के पति अवधेश चौधरी ने दुनिया को कहा अलविदा। किसान चाची के नाम से प्रसिद्ध राजकुमार देवी के पति अवधेश चौधरी ने मंगलवार देर रात दुनिया को अलविदा कह दिया है। मिली जानकारी के अनुसार उन्हें हृदय से जुड़ी बीमारी थी। स्थानीय चिकित्सकों द्वारा बेहतर इलाज की सलाह पर उन्हें दिल्ली लाया गया था। हालांकि बुधवार को उनका ऑपरेशन होना था, मगर इससे पहले ही उन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया। आपको बता दें, पद्मश्री किसान चाची से मिलने बारह सितंबर को भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा उनके घर सरैया के आनंदपुर आए थे। किसान चाची के स्वावलंबन की उन्होंने सराहना भी की थी। किसान चाची अपनी सफलता का श्रेय पति अवधेश चौधरी की प्रेरणा और मदद को देती रही है। उनका कहना है कि समाज कितना भी विरोध करे, पति का साथ हो तो महिला हर मुकाम हासिल कर सकती है। बिहार विधानसभा चुनाव में डाक विभाग का झंझट होगा खत्म। बिहार के डेढ़ लाख से अधिक सर्विस वोटरों के लिए चुनाव आयोग ने मतदान की नई व्यवस्था की शुरुआत की है, जिसके लिए electronical transmitted postal ballot management system की शुरुआत होने वाली है। रजिस्टर्ड सर्विस वोटरों को उनका बैलेट पेपर मनचाहे स्थान पर मोबाइल ऐप के माध्यम से मिलने वाला है, जहां पर बैलेट प्रिंट करवाए जा सकेंगे, जिसके बाद मनपसंद प्रत्याशियों को वोट देकर बैलेट से निर्वाचित पदाधिकारी को भेजा जा सकेगा। इसके साथ अलग अलग विधानसभा क्षेत्र के सर्विस वोटरों को मतदान के लिए अब डाक विभाग से बैलेट मिलने का इंतजार नहीं करना होगा। सूबे में अभी एक लाख साठ हजार बाईस सर्विस पोर्टल चिन्हित है। इन्हें आयोग ई टी पी बी एस के तहत रजिस्टर्ड करेगा और उनका बैलेट पेपर ऑनलाइन मोबाइल के जरिए उपलब्ध करवाया जाएगा।
सेंट्रल इमरजेंसी की नवनिर्मित सर्जिकल यूनिट में चार मॉड्यूलर ओटी और 30 बेड की सुविधा हुई बहाल। पीएमसीएच की सेंट्रल इमरजेंसी में नवनिर्मित सर्जिकल यूनिट की सुविधा बहाल कर दी गई है। मिली जानकारी के अनुसार इसमें 30 बेड की व्यवस्था की गई है। इसके साथ ही चार मॉड्यूलर ऑपरेशन थिएटर का निर्माण किया गया है, जिसमें एक ओटी जनरल सर्जरी के लिए रखी गई है, साथ ही एक ओटी प्लास्टिक सर्जरी और एक ओटी ऑर्थो सर्जरी, साथ ही एक ओटी संक्रमण बीमारी के से प्रभावित मरीजों के लिए तैयार की गई है। इससे पहले संक्रामक बीमारी जैसे एचआईवी, हेपेटाइटिस बी आदि के मरीजों के लिए अलग से ओटी की सुविधा बिहार में नहीं थी। प्राचार्य डॉक्टर विद्यापति चौधरी और अधीक्षक डॉक्टर कमल कारक ने इस बात की जानकारी दी है, जिसके तहत उन्होंने बताया है कि सर्जिकल यूनिट के पंद्रह बेड पुरुष और पंद्रह बेड महिला के लिए रखे गए हैं। इसके अलावा डॉक्टर और नर्सों के लिए बैठने की व्यवस्था की गई है, साथ ही साथ जरूरी उपकरण के लिए स्टेरिलाइज करने की व्यवस्था भी रखी गई है। Tejashwi Yadav ने किसान बिल के खिलाफ पच्चीस सितंबर को सड़क पर उतरने का किया ऐलान। राज्यसभा में पारित किसान बिल का विरोध हर स्तर पर देखा जा रहा है। इतना ही नहीं, इस बिल का असर बिहार विधानसभा चुनाव पर भी साफ तौर पर देखने को मिल रहा है, क्योंकि विपक्षी दल लगातार सरकार के इस फैसले का विरोध कर रहे हैं। इसी क्रम में नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने भी इस बिल का विरोध करते हुए पच्चीस सितंबर को सड़क पर उतरने का फैसला सुनाया है। इसके साथ ही उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि इस बिल पर पूरी तरीके से किसान विरोधी है या विधेयक कालाबाजारी के लिए लाया गया है और कृषि उत्पादकों को ऊंचे दाम पर बेचा जाएगा, इससे बिचौलियों को लाभ मिलेगा। उन्होंने कहा कि किसानों को जो क्षति होगी वो कंपनी अपने ऊपर नहीं लेगा, इसका नुकसान किसानों को भी झेलना पड़ेगा जो देश का पेट पाल रहे हैं और जो मोदी जी का पेट पाल रहे हैं। रिया चक्रवर्ती और उनके भाई की जमानत याचिका पर टली सुनवाई। सुशांत सिंह राजपूत के मामले में एनसीबी के हत्थे चढ़ी रिया चक्रवर्ती और उनके भाई शोविक चक्रवर्ती की जमानत याचिका पर एक बार फिर से रोक लगा दी गई है। मिली जानकारी के अनुसार भारी बारिश के चलते सुनवाई नहीं हो पाई है। बीती रात से मुंबई में भारी बारिश हो रही है, इसके चलते आज मुंबई हाईकोर्ट बंद है और इसी कारण कल यानी कि गुरुवार को सुनवाई होने की उम्मीद जताई गई है। आपको बता दें, कई मामलों में जिम्मेदार मानी जा रही रिया चक्रवर्ती आठ सितंबर से लगातार सलाखों के पीछे है। वहीं एनडीपीएस कोर्ट ने उन्हें चौदह दिन के न्यायिक हिरासत में भी भेज दिया है। यह चौदह दिन की न्यायिक हिरासत बाईस सितंबर को खत्म होने वाली है, लेकिन उनकी न्यायिक हिरासत को छह अक्टूबर तक बढ़ा दिया गया है। इस दौरान रिया ने पहले सेशंस कोर्ट में जमानत याचिका दायर की थी, जिसे खारिज कर दिया गया है। कोविड 19 संकट के बीच बिहार में जल्द शुरू होगा लोकल ट्रेनों का परिचालन। कोविड 19 के माहौल के बीच मुंबई में लोकल ट्रेन का परिचालन शुरू करवा दिया गया है। इसी को ध्यान में रखते हुए बिहार में भी जल्द ही लोकल ट्रेन के परिचालन पर विचार विमर्श किया जा रहा है। इसको लेकर रेल मंत्रालय ने अपना प्रस्ताव जारी कर दिया है। रेल मंत्रालय अगर इसकी अनुमति देता है तो जल्द ही लोकल ट्रेनों का परिचालन शुरू करवा दिया जाएगा। हालांकि अभी कुछ भी कहना मुश्किल है, ट्रेनों का परिचालन तभी शुरू हो पाएगा जब राज्य सरकार की अनुमति दे दी जाएगी। साथ ही साथ कोविड नाइन्टीन के माहौल में लोकल ट्रेनों को चलाने में बहुत तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। लोकल ट्रेन में सबसे ज्यादा तादाद में लोगों की संख्या देखने को मिलती है। इसके चलते बिना राज्य सरकार की अनुमति के ट्रेनों के परिचालन को शुरू करना सही नहीं होगा। रोहित शर्मा की मुंबई इंडियंस और दिनेश कार्तिक की कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच आज होगा मैच। इंडियन प्रीमियर लीग 2020 के तेरहवें सीजन के पांचवें मुकाबले में आज कोलकाता नाइट राइडर्स और मुंबई इंडियंस के बीच में मुकाबला होने वाला है। दिनेश कार्तिक की अगुवाई वाली कोलकाता नाइट राइडर्स मौजूदा सीजन में अपना पहला मुकाबला खेलने वाली है। वहीं चार बार की चैंपियन मुंबई ने अपना पहला मुकाबला चेन्नई सुपर किंग्स से हार चुकी है। कोलकाता नाइट राइडर्स बनाम मुंबई इंडियंस के बीच यह मैच शेख जायद स्टेडियम अबू धाबी में खेला जाएगा। देश में कोविड 19 प्रभावितों की संख्या पहुंची छप्पन लाख के पार। देश में कोविड 19 प्रभावितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार बीते 24 घंटे में कुल मिलाकर तिरासी हजार तीन सौ सैंतालीस नए मरीजों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या बढ़कर छप्पन लाख छियालीस हजार पर पहुंच गई है। वहीं बीते 24 घंटे में एक हजार पचासी लोगों की जान जा चुकी है और 2 सितंबर से लगातार देश में एक हजार से ज्यादा लोगों की जान जा रही है, जिसके बाद कुल मिलाकर नब्बे हजार बीस लोगों की जान जा चुकी है। हालांकि बीते 24 घंटे में नवासी हजार सात सौ छियालीस मरीज ठीक भी हो गए हैं, जिसके परिणाम स्वरूप भारत में ठीक होने वालों की संख्या बढ़कर पैंतालीस लाख सतासी हजार पर पहुंच गई है। इसके साथ ही सक्रिय मामलों की संख्या घटकर नौ लाख अड़सठ हजार पर पहुंच गई है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार बिहार में लोकल ट्रेनों का परिचालन शुरू करवाना चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।